Hello everyone, welcome to my academy. Class 24 topic है टाइप्स ऑफ कॉलर थियरी। हम स्टेप बाय स्टेप इसकी टाइप्स ऑफ देख रहे हैं। ये सब स्टोरी ऑफ कॉलर से आप इसकी थियरी देखकर भाग भर जाना, क्योंकि थियरी इज इम्पोर्टेंट। ओके, इसलिए इस वीडियो में एंड तक बने रहिए। इसको मैंने फाइव पार्ट्स में डिवाइस कर दिया है कि आपको इसमें थोड़ा-थोड़ा आपको कम टाइम में अच्छे से आपको समझ में आ जाए, लेंथी वीडियो ना बने, इसलिए इस वीडियो में एंड तक बने रहिए। और आपको इस सब नेक वैरायटी की ड्राफ्टिंग, कटिंग और थियरी मिलती रहेगी स्टेप बाय स्टेप। और today we will learn types of collar neck theory, history of collar है, इसको आप देखने के लिए एंड तक बने, बनना रह, बने रहना पड़ेगा। और आपका स्वागत है इस एकेडमी में। फ्री ऑफ कॉस्ट आपको नेकलाइन की वेराइटीज़ की cutting, stitching, drafting and theory step by step मिलेगी। इसलिए इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल के साथ जुड़िए और अपना थोड़ा टाइम दे। ओके, इसलिए हम थियरी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले है रफ कॉलर। पुनर्जागरण का कॉलर काल के लोकप्रिय उच्च खड़ा प्लेटेड कॉलर जो स्टार्च युक्त लिनन का फीते से बना होता है, या सत्रहवीं शताब्दी के अंत में फिर से उन्नीसवीं शताब्दी के आरंभ में इस प्रकार के fashion लोकप्रिय हुआ था। ओके, और नेक्स्ट जो हमारा कॉलर है शैल और कॉलर, नाविक कॉलर। पारंपरिक नाविक की वर्दी पर आधारित सामने गहरी वी गर्दन वाला कॉलर, कोई स्टैंड नहीं है और चौकोर पिछला भाग है। ओके, सेलर कॉलर। फिर इसके बाद जो हमारा कॉलर है shawl collar, shawl collar, V neckline के लिए एक गोल कॉलर जिसे लेपिप्स बनाने के लिए बढ़ाया जाता है। अक्सर कार्डियन स्वेटर, डिनर जैकेट और महिला के ब्लाउज पर उपयोग किया जाता है ये कॉलर को। ओके, फिर इसके बाद जो नेक्स्ट कॉलर है हमारा स्प्रेड कॉलर, फैला हुआ कॉलर। कटे हुए कॉलर बिंदुओं के बीच व्यापक फैलाव वाले एक शर्ट कॉलर है जो एक भारी नेकटाई के गांठ को समायोजित कर सकता है। ये थोड़ा ब्रॉड कॉलर है, इसको फैला दिया गया है ये कॉलर को। ओके, टैब कॉलर, एक छोटे टैब वाला शर्ट कॉलर जो नेकटाई के गांठ के नीचे बिंदुओं को एक साथ बांधता है। इसके नीचे थोड़ी एक पट्टी लगाते हैं, फिर उसको अटैच करते हैं। ओके, फिर इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट कॉलर आएगा वो है ट्यूनिक कॉलर। एक शर्ट कॉलर जिसके गर्दन के चारों ओर केवल एक छोटा एक सेंटीमीटर खड़ा बैंड होता है, जिसके शर्ट स्टैंड का उपयोग करके अलग करने व योग्य कॉलर को बांधने के लिए एक छेद होते हैं। ओके, एक्सटेंड कॉलर। और नेक्स्ट है ट्यूनीसियाई कॉलर। एक टी आकार का कॉलर जिसके ऊर्ध्वाधर बटन वाला प्लेकेट मध्य छाती तक जाता है। ऐसा माना जाता है कि इस कॉलर की उत्पत्ति ट्यूनीसियाई लोक पोशाक जेबा में हुई है। इस प्रकार का कॉलर है। ओके, ये बेस्ट कॉलर है। फिर उसके बाद में है टर्न डाउन कॉलर। नीचे की ओर इशारा करने वाला मुड़ा हुआ कॉलर ऊपर की ओर मुड़े हुए कॉलर की विपरीत, जैसे कि विंग कॉलर चार चारवेट द्वारा बनाया गया है ये collar. Okay, turn over, turn down, नीचे से टर्न करना है इसको। ओके, फिर उसके बाद में है टर्टल नेक पोलो गर्दन रोल नेक स्विकी सिक्वी। एक क्लोज फिटिंग बुना हुआ कॉलर जो गर्दन को मोड़ता है और ढकता है। ये ज़्यादातर स्वेटर्स में यूज़ होता है और ब्लाउज़ में भी, या फिर आप टी शर्ट में यूज़ कर सकते हो। फिर उसके बाद में है कट अवे कॉलर के लिए विडनसर कॉलर। एक ड्रेस शर्ट कॉलर जो थोड़ा खड़ा होता है, जिसके विडनसर नॉट टाई के समायोजित करने के लिए एक विस्तृत फैलाव बिंदुओं के बीच की जगह होता है। नाइनटीन थर्टी के दशक में ये विकसित हुआ था। ओके, फिर इसके बाद में है wing collar. Wing tip collar एक छोटा खड़ा कॉलर है जिसके बिंदुओं को क्षैतिज रूप से चिपकाने के लिए दबाया जाता है, जो पंख जैसा दिखता है और जो पुरुषों की शाम की पोशाक के साथ पहना जाता है। ओके, और भारत में बेस्टर द्वारा उपयोग किया गया है इसे। फिर इसके बाद में है विंग धीरे विंग विश्क, ऊंचे स्टैंड के साथ एक खड़ा अर्धवृत्ताकार कॉलर जो सत्तरवीं सदी की शुरुआत में पहना जाता था। ओके, ये अभी इतना यूज़ नहीं होता है, तब ज़्यादा यूज़ होता था। ओके, फिर इसके बाद में है वाई कॉलर। जॉनी कॉलर के समान वी गर्दन रेखा के नीचे केवल एक छोट या दो बटन होते हैं जो वाई आकार बनाते हैं। ओके, ये कॉलर आप ब्लाउज़ में, टी शर्ट में, फिर आप ड्रेस में, सब में इस कॉलर को आप बना सकते हो। फिर है zero collar. Zero collar shirt बिना बैंड और कॉलर वाली शर्ट की नेकलाइन।
ओके, इसका कोई बैंड नहीं है, कुछ नहीं है, ऐसे ही आपको एक कॉलर के रूप में ये दिखता है। ओके, आई होप आप ये, ये सारी हिस्टोरी कॉलर्स आपको समझ आई हुई होगी। तो आप इस चैनल को शेयर ज़रूर करिएगा और इसकी ड्राफ्टिंग, कटिंग और थियरी के लिए आपको नेक्स्ट वीडियो आपको मिलता रहेगा। ओके, तो इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you so much.